माया माया की माँ को गुजरे दस वर्ष हो चुके थे। इन दस वर्षों में कोई भी ऐसा दिन नहीं है या खुशी का पल नहीं है जिस दिन माया ने अपनी माँ को याद नहीं किया। माया की शादी हो चुकी थी और शादी को पाँच वर्ष हो चुके थे और शादी के बाद माया माँ को और ज़्यादा मिस करने लगी। उसे बार बार तड़प होती थी कि शादी के बाद वो जितना ख्याल अपनी सासू माँ का रखती है, अपनी माँ का क्यों नहीं रखा? क्यों हमेशा उनसे चाहा, कभी दिया नहीं। माया की उस समय उम्र भी छोटी थी तो इतनी समझदारी नहीं थी जो शादी के बाद उसे आ चुकी थी। वो जब भी कुछ लाती, पहले अपनी सास को दिखाती और उनको दिखाने के बाद उनको पसंद आता तो ही लेती और उन्हें पसंद नहीं आता तो वो रख देती, भले उसे कितना भी पसंद हो वो। बट माँ के साथ ऐसा नहीं था। माँ के साथ वो जिद करती थी, भले ही उसकी पसंद अच्छी ना हो, बट माँ ने जो कहा, नहीं नहीं माँ मुझे ये चाहिए, और माँ चाहे वो औकात में हो या ना हो उनकी, उसे वो खरीद के देती। फिर भी कभी उसने माँ को बिठा के ये नहीं पूछा, माँ तुम कुछ खाओगी, मैं बना दूँ? हमेशा माँ ही पूछती थी, बेटा क्या खाओगी, मैं बना दूँ? और आज शादी हो चुकी थी, वो बाहर थक कर भी आती थी काम करके, तो कभी सास उससे नहीं पूछती थी कि बेटा क्या बना दूँ। हमेशा वही पूछती थी, माँ क्या बनाऊँ, क्या खाओगी? और वो खुशी खुशी बनाती थी। बट जब घर में थी, माँ उसे कोई छोटा काम भी कह देना, धुतकार देती थी, नहीं माँ मैं क्यों करूँ, आप करो। कभी कुछ नहीं किया। कितना अंतर है ना शादी के पहले और शादी के बाद के जीवन में, दोनों में बहुत अंतर है। लेकिन इस अंतर को हमें कम करना होगा। जिस तरह हम शादी के बाद अपनी सास का ख्याल रखते हैं, अपनी माँ का भी रखना चाहिए। अपनी माँ को भी पूछना चाहिए, माँ आज तुम बैठो मैं बनाती हूँ, माँ आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, चलो दवाई करा देती हूँ। भले ही पैसे कमाए या ना कमाए, भले ही माँ पैसे दे, बट उनका ख्याल बच्चों को रखना चाहिए।
बट ऐसा नहीं होता। मैंने देखा है, शादी के पहले लड़कियों का जीवन बहुत स्वच्छंद होता है, उन्हें हर खुशियाँ मिलती हैं। बट वो माँ को कहीं ना कहीं खुशियाँ देना भूल जाती हैं। और वही बेटियाँ जब शादी के बाद ससुराल जाती हैं तो सास का ऐसे ख्याल रखती हैं जैसे उन्हें सब कुछ बहुत अच्छे से आता है और जाके सीखती हैं। जो काम उन्होंने कभी अपनी माँ के यहाँ नहीं किया, सब करती हैं और करना भी चाहिए। मैं इससे अलग राह नहीं रखती हूँ, लेकिन अपने घर में भी अपनी माँ को भी वो सारे सुख देने चाहिए। और मैं ये भी नहीं कह रही कि पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, पढ़ाई के साथ अपनी माँ का भी ख्याल रखना चाहिए। उन्हें क्या चाहिए वो बच्चों को भी समझना होगा, शादी के पहले भी और शादी के बाद भी। अक्सर माएँ अपना ख्याल नहीं रखती, वो बच्चों को पढ़ाने लिखाने की जद्दोजहद में खुद के शरीर को भूल ही जाती हैं और उन्हें कोई याद भी नहीं दिलाता, कोई नहीं बोलता माँ तुम बैठ जाओ मैं कर लेता हूँ। ऐसा नहीं होता, उन्हें खुद बैठ जाना चाहिए या बच्चों को समझना चाहिए माँ को अब बैठने की ज़रूरत है। माँ को भी याद आता था माँ कैसे मेहनत करती थी और कैसे उन्हें पाला पोसा, कभी कुछ नहीं मांगा। और माँ को बहुत तड़पन भी होती थी अगर बच्चे काम करते थे। बट माया सोचती हैं, काश काश उसने माँ से पूछा होता, माँ तुम्हें कोई तकलीफ़ है, माँ तुम्हें कुछ चाहिए, माँ तुम बैठो मैं बनाती हूँ। ये जद्दोजहद माया के दिल में हमेशा रहेगी कि उसने अपनी माँ को कभी बैठा के पूछा नहीं और माँ ने भी कभी दिल की बात नहीं बताई कि बेटा मेरी तबीयत खराब है, बेटा मैं थक गई हूँ, मुझसे और काम नहीं होता। जैसे सासू माँ बैठ जाती हैं, उनसे जब काम नहीं होता, बहू का काम है बहू करेगी, क्यों बेटियों का कुछ काम नहीं होता घर में, बेटियां क्यों कुछ नहीं करेंगी? अगर बहू से कराती हैं तो बेटियों से भी कराना चाहिए और बेटियों को भी ये बात समझनी चाहिए कि आप अपनी माँ का भी उतना ख्याल रखें जितना सासू माँ का, शादी के बाद भी और शादी के पहले भी, वरना माया की तरह पछताना होगा। हर बात याद आएगी, काश माँ तेरे साथ भी मैं इतना अच्छा कर देती जितना मैं सासू माँ के साथ करती हूँ, तो शायद माँ जिंदा होती। नमस्ते।